Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। कपड़े के दो पीसेस का यूज़ करके आज बनाएंगे बहुत ही प्यारा सा ऑर्गेनाइजर। बैग कह लीजिए, storage bag कह लीजिए। मैं यहाँ पर कोई भी कॉर्नर नहीं कट करूँगी, ना ही कपड़े का एक इंच भी वेस्ट होगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। जो पहला पीस लिया है मैंने, लेंथ है इसकी 28.5 इंच और विड्थ है इसकी 12.5 इंच। दूसरा पीस लिया है लंबा वाला पीस, इसकी लेंथ है 32 इंच और विड्थ है इसकी 7.5 इंच। दोनों पीस ले लिए हैं मैंने। जो ये लंबा वाला पीस देख रहे हो आप, इस पर हमें जिप को अटैच करना है। जिप थोड़ी सी बढ़ा कर ले लिया करिए। दोनों की सीधी साइड आपस की तरफ है और हमें यहाँ से यहाँ तक ऐसे रखते हुए सिलाई लगानी। देखिए दोनों की सीधी साइड आपस की तरफ रख लिया है। यहाँ से यहाँ तक पूरे पे हमें सिलाई लगा लेना है। तो ये मैं इस तरीके से सिलाई लगा ली। सिलाई लगाने के बाद देखिए मार्जिन जो है इसको अंदर की तरफ पलट लेना है और इस पर टॉप स्टिच लगा लेना है। तो यहाँ पर मैंने पूरे पर टॉप स्टिच लगा लिया। टॉप स्टिच लगाने के बाद देखिए जो ये साइड होती है ना जिप वाली, ये हमारा रफ साइड होता है। इससे जिप हमारी बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है रनर में फंस के। इसके लिए मैंने सवा इंच की पट्टी कट की है और इसको छुपाने के लिए, मतलब यहाँ पे फिनिशिंग आ जाएगी, दोनों साइड से आपको फोल्ड कर लेना है। तो जैसे मैं ये फोल्ड कर रही हूँ, बस ऐसे ही आपको रफ साइड के ऊपर रखते हुए स्टिच कर लेना है। तो बहुत सिंपल है। तो देखिए एक साइड मैं स्टिच कर रही हूँ, अभी एक साइड ओपन है। मैंने दिखाने के लिए आपको दोनों साइड से फोल्ड किया था। जब आप स्टिच करोगे तो सिर्फ एक साइड फोल्ड करके स्टिच कर लीजिएगा, दूसरे साइड से भी आपको ऐसे फोल्ड करना है और पूरे पर सिलाई लगाना है। देखिए फिनिशिंग आ चुकी है। अब हम डालेंगे इसमें रनर। जिप का जो वायर होता है इसको ओपन कर लेंगे। तो मैं डबल रनर को डालूंगी। तो एक साइड से एक रनर को और दूसरे साइड से दूसरे रनर को डालेंगे। तो देखिए जो इसका राउंड वाला फेस होता है ना, इसके एक होल में एक वायर को और दूसरे होल में दूसरे वायर को इंसर्ट कर लिया। देखिए वायर को मैंने ऊपर पकड़ा हुआ है, हल्का सा पुश करेंगे। ये देखिए इस तरह से पकड़ लेंगे और हल्का सा पुश करेंगे तो जिप में हमारा रनर जो है ईजिली इंसर्ट हो जाएगा। अब जैसे इस तरफ डाला है सेम तरीके से हम दूसरे साइड भी डाल लेंगे। तो इस साइड भी तरीका सेम रहेगा, वायर को ओपन कर लेना है और जो रनर है उसका राउंड वाला जो फेस होता है इसके एक होल में एक वायर को और दूसरे होल में दूसरे वायर को। तो देखिए जब हम डबल रनर को डालते हैं ना तो डायरेक्शन जो है ऑपोजिट रहती है। एक साइड से डाल लिया मैंने, दूसरे साइड से भी देखिए इंसर्ट हो चुका है। तो यहाँ पर मैं दोनों को सेंटर में ले आई हूँ। अब जो जिप थोड़ी सी बड़ी हुई है उसे कट कर लेंगे। तो दोनों साइड से मैंने कट कर लिया। तो अब इसका काम हो चुका है। जो ये लंबा वाला पीस था इसका काम हो चुका है। अब दूसरा वाला पीस लेंगे। अब इसे ऐसे फोल्ड कर लेंगे। देखिए दोनों कॉर्नर को आपस में मिला लेना है। मिलाने के बाद इसमें स्लाइटली राउंड शेप देना है, बिल्कुल हल्का सा। आप चाहो तो नहीं भी दोगे शेप तो भी चलेगा, और अगर हल्का सा शेप दे लोगे तो देखने में थोड़ा सा अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से हल्का सा शेप दे दिया मैंने राउंड में। अब देखिए क्या करना है, आपको लेना है इसका सेंटर पॉइंट। ये जो लंबाई वाला पोर्शन है इसका आपको सेंटर पॉइंट निकालना है। तो ऐसे फोल्ड कर लीजिए। फोल्ड करने के बाद बस आप निशान लगा लीजिए।
देखिए इस तरीके से निशान लगा लीजिए। निशान हमें सीधे साइड लगाना है, ठीक है। कपड़े की जो सीधी साइड है वहाँ पर निशान लगाइएगा इस तरीके से। यहाँ पर दो सेंटर पॉइंट आ चुके हैं, तो मैं पास से भी आपको एक बार दिखा देती हूँ। ये देखिए एक निशान ये आ चुका है और एक निशान ये आ चुका है। अब हमें लंबे वाले पीस पे लगाना है, जिप वाला जिसमें जिप अटैच किया था, तो इसके विड्थ वाले पोर्शन में लगा लीजिए सेंटर पॉइंट। एक सेंटर पॉइंट यहाँ पर लगा लेंगे। यहाँ पर भी मैं सीधी साइड, कपड़े की जो सीधी साइड है वहाँ पर निशान लगा रही हूँ। इसे भी ऐसे फोल्ड करके इसका सेंटर पॉइंट निकाल लेंगे। दो सेंटर पॉइंट आ चुके हैं। अब ये जो पहले वाला पीस था, इसके दो जो सेंटर पॉइंट आए थे, इसके सेंटर पॉइंट से अटैच कर देंगे। कपड़े की सीधी साइड दोनों आपस की तरफ रहेगी। तो जो कपड़ा फ्लोर पे रखा हुआ है उसकी सीधी साइड ऊपर की तरफ है और जो कपड़ा हाथ में है जिप वाला उसकी सीधी साइड नीचे की तरफ है। दोनों के सेंटर पॉइंट को आपस में मिला लेना है और पिन कर लेना है। दूसरे साइड से भी सेंटर पॉइंट को आपस में मिलाना है। थोड़ा मैं पास कर दे रही हूँ। ये देखिए ये निशान को इस निशान से मिला लेना है और पिन कर लेना है। तो यहाँ पर मैं पिन लगा लूँगी। पिन लगाने से फिक्स हो जाएगा। अब देखिए आपको सिलाई लगानी है यहाँ से यहाँ तक, इस पे सिलाई लगा लीजिए। यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगानी है और दूसरे साइड से यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगानी है। तो दोनों पर देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद देखिए क्या करना है। ये वाला जो पोर्शन है ऐसे देखिए यहाँ से ये पूरा स्टिच हो जाएगा, नीचे वाले में तो बेस बन जाएगा और ऊपर वाला जब जिप में अटैच होगा तो हमारा फ्लैप बन जाएगा। तो बहुत सिंपल है इसको बनाना। देखिए जब आप सिलाई लगाते हो ना, जब सिलाई लगा के आप यहाँ तक आते हो तो आपको मशीन को आगे बढ़ा लेना है। मैंने आपको समझाने के लिए मशीन से हटा लिया, ठीक। आप जब सिलोगे तो इसको बस सिलते जाना, आगे बढ़ा लेना मशीन। तो देखिए पूरा हमारा यहाँ पे अच्छे से फिटिंग बैठ जाती है। यहाँ पर मैंने जो फर्स्ट स्टेप किया था राउंड में हल्का दे दिया था, अगर आप नहीं भी दोगे तो भी चलेगा। ऊपर से भी देखिए इस तरीके से हमको पूरा स्टिच कर लेना है। तो मैं एक बार इस तरीके से मेजरमेंट दिखा दे रही हूँ आपको। देखिए कहीं भी कुछ छोटा बड़ा नहीं है, बिल्कुल जाके फिटिंग बैठ जाती है आराम से। तो इस तरीके से जिप वाले पार्ट को भी हमें अटैच कर लेना है। ये देखिए यहाँ तक पूरा स्टिच हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से ये इस पर अटैच हो जाएगा और ये वाला इसमें स्टिच हो जाएगा। दोनों स्टिच कर लेने हैं आपस में फ्लैप को। तो एक बार मैं मशीन पे बता देती हूँ तो आपको और भी क्लियर हो जाएगा। देखिए ये मैंने स्टिच किया हुआ है इस साइड और ऊपर से इस साइड, ठीक है। बस जहाँ से आप ये मैंने सिला है ना, आपको मशीन को आगे बढ़ाना कैसे, देखिए मैं बताती हूँ। जैसे यहाँ से आप स्टिच करते आइएगा तो स्टिच करने के बाद जब आप पास में आइएगा, सिंगल फुट का गैप छोड़िएगा, निडल हमारी अंदर ही रहेगी, बस आपको यहाँ से घुमा लेना है इसको इस तरीके से।
अब घुमा घुमा के पूरे कपड़े को एडजस्ट करते हुए आपको स्टिच कर लेना है। ये देखिए जहाँ पे हल्का सा गोलाई दिया हुआ है, यहाँ पे आपको जिप वाला जो पोर्शन है ना, इसको खींचना नहीं है, बहुत बहुत हल्के हाथों से स्टिच करिएगा और इस तरीके से पूरा ये कपड़ा जो है इस वाले पोर्शन में एडजस्ट हो जाएगा। दूसरे साइड भी हम राउंड पे आ गए हैं, यहाँ भी हल्के हाथों से स्टिच करिएगा और घुमाते हुए पूरा हमें इस पर अटैच कर लेना है इसको। देखिए इतना स्पेस बचा है, फिटिंग हमारी बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ से यहाँ तक आएंगे तो इसे भी स्टिच कर लेंगे। ये मेरा बेस बन चुका है। अब ऊपर बाकी है ये जिप वाला, तो यहाँ से मशीन को आगे बढ़ा लीजिएगा तो जिप वाला पार्ट में अटैच हो जाएगा, तो हमारा फ्लैप बन जाएगा। यहाँ से पकड़ते हुए पूरे जिप वाले पार्ट को अटैच कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं स्टिच कर रही हूँ, यहाँ पर भी राउंड पे आएंगे तो हल्का सा घुमाते हुए स्टिच कर लेंगे। मैंने पूरा स्टिच कर लिया। अब जिप वाले साइड से ओपन करेंगे, पलट के सीधा करेंगे और सारे कॉर्नर्स और साइड्स निकाल लीजिए अच्छे से। देखिए जो रफ दिख रहा है ना, इसको आपको एक्स्ट्रा पट्टी से फिनिश नहीं करना है, बिल्कुल सिंपल तरीका, सिर्फ दिखाने और समझाने के लिए। देखिए जहाँ मैंने हाथ से पकड़ा था अंदर तरफ, सेम तरीके से बाहर के साइड भी निकाल के बस वहीं पर आप मशीन चला लीजिए। तो जो आपकी रफ साइड है, जो मार्जिन वाला, वो अंदर सिलाई में दब जाएगा, पाइपिंग का शेप भी आ जाएगा। एक्स्ट्रा पट्टी लेके आपको फिनिश नहीं करना पड़ेगा, तो आपका टाइम भी बचेगा और आपकी मेहनत भी। तो देखिए जहाँ जहाँ पे ऐसे शेप बना है वहाँ वहाँ पे आप मशीन चला लीजिए। तो मैं दिखाने के लिए आपको बार बार निकाल ले रही हूँ। जब मैं बनाती हूँ तो पूरा एक लाइन से ही बिल्कुल स्टिच करते जाती हूँ। देखिए जहाँ पे राउंड है ना, वहाँ पे ऐसे शेप निकाल लीजिए राउंड वाला और मशीन से ऐसे कपड़े को घुमा लीजिए, तो आपका शेप भी आ जाएगा और कहीं भी रिंकल नहीं आएगा और बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा ये storage bag बन के तैयार हो जाएगा। देखिए जहाँ पे राउंड है इस तरीके से फ्लैट कर लीजिए कपड़े को और सिलाई लगा लीजिए। तो जहाँ जहाँ रफ है वहाँ वहाँ आपको सिलाई लगानी है, शेप भी आ जाएगा और रफ एजेस भी अंदर दब जाएंगे। तो यहाँ पे सिलाई लग चुकी है। अब देखिए हमारा बिल्कुल ये शेप में तो आ गया है, साइड देखिए अंदर कोई रफ एजेस नहीं है, अंदर सब दब चुके हैं धागे रेशे जो भी थे। अब देखिए जिप वाली साइड एक साइड से तो फिनिश हो चुकी, जब स्टार्टिंग में मैंने जिप को अटैच किया था। अभी फ्लैप में अटैच होने के बाद ये हमें रफ साइड दिख रहा है, तो इस रफ साइड को भी हम सिंपल स्ट्रेट पट्टी से फिनिश कर लेंगे। इसे दो साइड से फोल्ड करेंगे और ऊपर से भी फोल्ड कर लेंगे और यहाँ से आपको पूरा स्टिच करते जाना है ताकि रफ साइड अंदर दब जाए और हमारा फिनिशिंग से बैग बन जाए। अब बनाएंगे हैंडल। तो हैंडल के लिए मैंने लिया है लेंथ सेवन इंच है और विड्थ है इसकी फाइव इंच। इस तरीके से फोल्ड करना है, वन फोल्ड, टू फोल्ड और एक और फोल्ड। तो इस तरीके से हमें पूरे पे सिलाई लगाना है और हैंडल बनाना है। तो मैं सिर्फ एक हैंडल लगा रही हूँ, आप चाहो तो दो हैंडल बना के दोनों साइड्स पे लगा सकते हो। मैं फ्रंट साइड लगाऊंगी अब देखिए जो फ्रंट साइड था हमारा, यहाँ पे सेम डिस्टेंस लेके ईजिली बस स्टिच करना है। देखिए राउंड में दिख रहा है आपको, बस सामने आप सेम डिस्टेंस ले लीजिए, दोनों साइड से फोल्ड करके हमें सेंटर में इसको स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पर बैग हमारा कंप्लीट हो चुका है और मैंने इसे स्पेशली बनाया है अपने बच्चे के बॉटम्स रखने के लिए। बेबीज़ के जितने भी ट्राउज़र होते हैं, पजामी होती है, डायपर वगैरह आप रख सकते हो। तो अगर आप भी छोटे बच्चे की माँ हो तो प्लीज़ इस तरीके के बैग बनाइए, आपको बहुत काम आएंगे। इस विंटर्स में तो बहुत ही काम के हैं। इसके अलावा आप कहीं ट्रैवल वगैरह करते हो, अपनी ट्रॉली ले जाते हो या ट्रैवल बैग, तो इस तरीके के बैग में आप कुछ भी स्टोर करके अपने कोई भी कपड़े या अंडरगारमेंट्स वगैरह एक तरफ कर लीजिए, आपको बहुत काम आएगा और आपके कपड़े भी मैशअप नहीं होंगे। तो तैयार मेजरमेंट देख लेते हैं इसका। लेंथ इसकी है ट्वेल्व इंच, ऐसे विड्थ है इसकी टेन इंच और इसकी हाइट, तो इसकी हाइट है सेवन इंच। तो इस तरीके से ये प्यारा सा क्यूट सा हमारा बैग बन के तैयार हो चुका है। I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर आ चुके हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thank you.